हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको भी कंफ्यूजन रहता है कि Polynomials को कैसे डिवाइड करते हैं, ये हमारे पास एक पॉलिनोमियल है और इसको डिवाइड करना है किसी दूसरे पॉलिनोमियल से, तो हम इनको डिवाइड कैसे करते हैं, तो आज मैं आपका हर एक कंफ्यूजन सॉल्व करने वाला हूँ। ये video देखिए, इसके बाद मैं हंड्रेड परसेंट बोलता हूँ कि आपको कभी भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब देखिए, हमें इस वाली वैल्यू को डिवाइड करना है x माइनस थ्री से। तो सबसे पहले आपने देखा हो, जब हम सिंपल डिवाइड करते हैं तो सिंपल डिवाइड में भी हम जो पहले वाली डिजिट होती है उसको देखते हैं कि उसको कैसे काट सकते हैं। तो आपको क्या करना है, ये हमारे पास यहाँ पर x है और ये x टू एक्स क्यूब है, तो आपको इस वाली वैल्यू में किस चीज़ की मल्टीप्लाई करें कि ये फर्स्ट वाली वैल्यू बन जाए, तो आपको फर्स्ट वाली वैल्यू पर ध्यान देना है। अब देखिए, अगर मैं इसकी मल्टीप्लाई टू एक्स स्क्वायर में कर दूं, ठीक है, तो मेरे पास ये वैल्यू बन जाएगी। ये मैंने कैसे सोचा, देखिए मैं आपको सिंपल बताता हूँ। सपोज करिए आपको x माइनस थ्री से क्या बनाना है, टू एक्स क्यूब बनाना है, ठीक है, टू एक्स क्यूब बनाना है। तो सिंपल सी बात है, एक x तो हमारे पास पहले से ही है और हमें बनाना एक्स क्यूब है, तो यानी कि मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के साथ तो करनी पड़ेगी मल्टीप्लाई, और उसके बाद हमें ये टू भी लाना है, तो टू एक्स स्क्वायर। तो जब हम इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करिए, देखिए तो ये हो जाएगा टू एक्स क्यूब और फिर माइनस ये जो थ्री है माइनस थ्री, इसकी मल्टीप्लाई भी इसमें कर दीजिए, तो तीन दूनी छः यानी कि सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो हमारे पास ये वैल्यू बन जाएगी, ठीक है। तो अब देखिए, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, जब हम x माइनस थ्री की मल्टीप्लाई टू एक्स स्क्वायर में करेंगे तो हमें क्या वैल्यू मिलेगी, हमें वैल्यू मिलेगी टू एक्स क्यूब और माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर। तो आपको इस हिसाब से मल्टीप्लाई करनी है कि ये पहले वाली जो सेम हमारे पास एक पॉलिनोमियल है वो बन जाए। तो अब देखिए, मैंने इसी तरीके से किया कि टू एक्स क्यूब बन गया। अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि सेकंड वैल्यू हमारे पास क्या आती है। सेकंड वैल्यू हमारे पास माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर आई है, तो हाँ ये ज़रूरी नहीं है कि हमें माइनस फाइव एक्स स्क्वायर ही मिले, तो ये कुछ भी आ सकती है वैल्यू। अब देखिए, अब हम इसको आगे सोल्व करते हैं, तो आप इनके साइंस चेंज कर दीजिए, ये हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस। अब देखिए, जब हम इनको ऐड करेंगे, जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये दोनों तो कट जाएंगे, क्योंकि ये प्लस का टू एक्स क्यूब है और ये माइनस का टू एक्स क्यूब है, ठीक है। अब देखिए, प्लस के ये हो गया प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर, तो प्लस के सिक्स एक्स स्क्वायर में से हम माइनस फाइव एक्स स्क्वायर कर देंगे तो कितना बचेगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर बच जाएगा हमारे पास। अब देखिए, जो माइनस एट एक्स है इसको आप यहाँ पर उतार लीजिए, तो ये आ जाएगा ऐसे माइनस एट एक्स। अब मैंने आपको बताया था कि हमें फर्स्ट वाला बनाना है। अब सब, अब देखिए कि x माइनस थ्री में किस चीज़ की मल्टीप्लाई करें कि एक्स स्क्वायर बन जाए, तो यानी कि हम प्लस एक्स की मल्टीप्लाई कर देंगे। जब हम प्लस एक्स की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, अब देखिए मल्टीप्लाई करिए, X की x में मल्टीप्लाई हो जाएगी तो एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, और माइनस थ्री की मल्टीप्लाई जब x में हो जाएगी तो ये मिल जाएगा माइनस थ्री एक्स। अब देखिए, अब फिर इसके साइन चेंज कर दीजिए, माइनस और ये प्लस, ये दोनों तो कट जाएंगे, ठीक है। अब देखिए माइनस एट एक्स में प्लस थ्री एक्स करना है तो कितनी वैल्यू बचेगी, माइनस का फाइव एक्स बच जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये वाली जो फिफ्टीन वैल्यू है उसको एज इट इज़ यहाँ पर उतार दीजिए। अब हमें क्या करना है, हमें फर्स्ट वाली वैल्यू बनानी है। अगर हमारी second value same as it is बनती है तो और अच्छी बात है, और अगर नहीं बनती तो जो बचेगा वो रिमाइंडर आ जाएगा। अब देखिए x माइनस थ्री है तो हम किस चीज़ की मल्टीप्लाई करें कि माइनस फाइव एक्स बन जाए। तो अगर हम माइनस फाइव की मल्टीप्लाई कर दें, माइनस फाइव की मल्टीप्लाई करने पर ये वैल्यू क्या बनेगी, तो अब देखिए माइनस फाइव की मल्टीप्लाई x में करिए तो माइनस फाइव एक्स आ जाएगा। अब इस माइनस थ्री की वैल्यू माइनस फाइव में कर दीजिए तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और तीन पंजे पंद्रह, तो यानी कि ये आ जाएगा पंद्रह। अब देखिए इनके साइन चेंज कर दीजिए, ये हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा माइनस। अब माइनस फाइव एक्स और प्लस फाइव एक्स कट जाएंगे और ये प्लस का पंद्रह है और नीचे वाला माइनस का पंद्रह हो जाएगा, तो ये भी कट जाएगा, तो यानी कि ये वैल्यू मिल जाएगी हमें जीरो। तो जीरो हमारे पास क्या आ गया, जीरो हमारे पास रिमाइंडर आ गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमारा आंसर क्या आ जाएगा डिवाइड करने पर, आंसर आ जाएगा हमारा two x square plus x minus five. तो आप इस तरीके से पॉलिनोमियल को डिवाइड कर सकते हैं, ये हमारा आंसर हो जाएगा। एक और क्वेश्चन लेते हैं और उसमें भी सीखते हैं अगर आपको कुछ डाउट रहता है। अब देखिए सपोज करिए हमारे पास पॉलिनोमियल है four x square minus five x minus twenty one, ठीक है। अब इसको हमें डिवाइड करना है x माइनस थ्री से। तो अब देखिए अब हम कैसे डिवाइड करेंगे, हमें फर्स्ट वाली वैल्यू बनानी है फोर एक्स स्क्वायर, तो यानी कि इस वैल्यू को मैं किस चीज़ से मल्टीप्लाई करूं कि फोर एक्स स्क्वायर बन जाए। तो अगर मैं फोर एक्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, ये फर्स्ट वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगी। अब देखिए माइनस तीन की गुणा फोर चार एक्स में कर दीजिए तो तीन चौक बारह, तो ये हो जाएगा बारह एक्स, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व एक्स, ठीक है। अब देखिए हम इनके साइन चेंज कर देंगे, जैसे हमने यहाँ पे किए थे, ये माइनस हो जाएगा और ये माइनस प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये दोनों तो आपस में कट गए। अब देखिए ट्वेल्व एक्स, ये प्लस का ट्वेल्व एक्स है, इसमें से माइनस फाइव एक्स कर दीजिए तो कितना बचेगा, सेवन एक्स बच जाएगा प्लस का। अब ये माइनस ट्वेंटी वन आप एज इट इज़ उतार दीजिए यहाँ पर। अब फिर हमें फर्स्ट वैल्यू बनानी है, तो आप देखिए x की मल्टीप्लाई किस में करेंगे, सेवन एक्स बन जाए तो प्लस के सेवन में मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा सेवन एक्स। अब देखिए माइनस थ्री, ये जो माइनस थ्री है इसकी मल्टीप्लाई भी सेवन में हो जाएगी तो ये क्या आ जाएगा, सात या इक्कीस, ये माइनस का इक्कीस आ जाएगा। मतलब आपको ये जो वैल्यू लिखी है ना, आपको इसमें दोनों की मल्टीप्लाई करनी है। इसका मतलब है minus x minus three into seven, इसका ये मतलब हो गया। तो हम इनकी मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, पहले x की मल्टीप्लाई सेवन के साथ तो मिलेगा सेवन एक्स, फिर इस थ्री की मल्टीप्लाई सेवन के साथ तो मिलेगा माइनस ट्वेंटी वन। ऐसे ही इनकी करनी है, ठीक है, मतलब दोनों के साथ हो जाएगी, एक्स के भी और माइनस थ्री के साथ भी। अब देखिए हम साइन चेंज कर देते हैं, ये माइनस और ये प्लस, तो ये भी कट जाएंगे और ये भी कट जाएंगे, तो यहाँ पर रिमाइंडर मिल जाएगा जीरो। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए जब रिमाइंडर जीरो मिल, मिल गया है तो मतलब हमारा जो आंसर आया वो क्या आ जाएगा, फोर एक्स प्लस सेवन। जब हम इस पॉलिनोमियल को डिवाइड करेंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो आप इस तरीके से इजीली बहुपद को भाग दे सकते हैं और पॉलिनोमियल को डिवाइड करके ये आंसर्स निकाल सकते हैं। अगर आपको ऐसी वीडियोस और देखनी है तो चैनल पर बने रहिए, चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.